आरंभिक मानव की खोज में जो सवाल और जवाब बनते हैं उन पे चर्चा करेंगे आज। यहाँ पत्थरों के औजारों पे कुछ उपयोग बताए गए हैं। ये आंतरिक प्रश्न है पाठ्यपुस्तक के। ये जो सवाल है वो यहाँ से आए हैं, ये आपकी एनसीईआरटी की किताब है और उसमें कुछ सवाल आंतरिक दिए हुए हैं, अंदर दिए हुए हैं। जैसे ये ऐसे समुदाय में रहने वाले बच्चों का ज्ञान कीजिए। तो ये जो सवाल है इनके बारे में हम डिस्कशन करेंगे और उसके बाद हम आखिर में यहाँ जो अंत में क्वेश्चन दिए हुए हैं, सवाल दिए हुए हैं, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। पहला है, यहाँ पत्थरों के औजारों के कुछ उपयोग बताए गए हैं। ऐसे कामों की सूची बनाओ जिसमें इन इस तरह के औजारों का प्रयोग होता था, ये काम में आते थे। बताओ कि इनमें कौन-कौन से काम सामान्य पत्थरों से किए जा, जा सकते हैं, कारण सहित उत्तर दो। तो इसका उत्तर यह है कि पत्थर और पत्थरों के औजारों के उपयोग के बारे में पूछा गया है। एक तो फल फूल को काटने में, हड्डियां और मांस को काटने में, पेड़ों की जो छाल है उसको उतारने में, जानवरों की खाल को उतारने में और भाले और बाण यानी कि हथियार बनाने में और लकड़ियां काटने के लिए, इसके लिए पत्थर के औजार जो हैं वो उपयोग किए जाते होंगे। क्या आप बता सकते हो कि रहने के लिए लोगों ने ये जगह क्यों चुनी होगी? तो ये सवाल जो है एनसीईआरटी की पुस्तक पेज पंद्रह का है। अगर हम यहाँ जाएं तो आप देखेंगे कि इसमें ये सवाल है, इस, क्योंकि ये मैं इसलिए ले जा रहा हूं आपको क्योंकि आपको उसका पता होना चाहिए कि लिंक कहाँ से है, ये सवाल पूछा कहाँ से गया है और इसका लिंक क्या है। तो इस तरीके से आपके अलग-अलग सवाल हैं। जैसे ये हमने अभी बात की पत्थरों की, तो इसको हम लेते हैं ये सवाल को, ये लिंक इस तरीके से आता है और जो भी आपका पिंक में होगा इस वाले में या पर्पल कलर में, वो आपको सवाल के जवाब यहाँ पर मिलेंगे। तो मैं आगे बढ़ता हूँ, सीधा जवाब पे जाते हैं। क्या आप बता सकते हो रहने के लिए लोगों ने ये जगह क्यों चुनी होगी? तो इसका उत्तर ये है कि जो गुफा, आपको मैंने जो गुफा दिखाई अभी, तो इन गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि बारिश, धूप और हवाओं से उन्हें राहत मिलती थी, उनसे उनका बचाव होता था। फिर है, अगर आपको अपने निवास स्थान के बारे में बताना पड़े तो इनमें से कौन सा नाम आप चुनेंगे? आवास, उद्योग स्थल, आवास और उद्योग स्थल और अन्य। तो रहने के लिए आप आवास, जहां आप रहते हैं, क्योंकि यहां तो आप उद्योग करते हैं, है ना, और आवास और उद्योग बहुत कम होता है कि जहां आप रह रहे हो वहीं आपका उद्योग भी हो।
आज हम आग का उपयोग किस लिए करते हैं? फायर, इसका प्रयोग किस लिए करते हैं? तो आज हम बहुत सारी जगह पे आग का उपयोग करते हैं। एक तो अपना भोजन पकाने के लिए, और फैक्ट्री, फैक्ट्रियों में जो धातु है उनको पिघलाने के लिए, सर्दी से बचाव के लिए, हीटिंग हीटिंग के लिए, और बहुत सारे ऐसे मशीन है जिनको आग से चलाया जाता है, आग से स्टीम बनती है, स्टीम से चलाया जाता है। तो ये आपके अलग अलग उपयोग है। और भी अगर आपको याद आए तो आप इसमें जोड़ सकते हैं। अब पृष्ठ तेरह पर बने चित्र देखो, इस दौरान बनाए गए औजारों में आपको कई बदलाव दिखाई देते हैं। तो इसका उत्तर ये है, आपके सामने किताब होनी चाहिए। ये जब आप उत्तर, ये वाले खास तौर पे जब इन उत्तरों की बात कर रहे हैं तो आपके सामने ये जो किताब मैंने दिखाई ये आपके पास होनी चाहिए, ये होनी चाहिए ताकि आप इसको जवाब दे सके। हम्म? तो ये औजार जो है दस हजार वर्ष पूर्व बनाए गए थे, और ये औजार बहुत छोटे होते थे आमतौर पे, और इस कारण से क्योंकि इनको आसानी से काफी दूर फेंका जा सकता था। नवपाषाण का मतलब क्या होता है? नवपाषाण, नवपाषाण का मतलब ये होता है नव नया, पाषाण पत्थर। तो यहाँ पर मनुष्यों ने स्थायी जीवन व्यतीत करने की जगह शुरू की। ये कहने का मतलब ये है कि एक ही जगह पर मनुष्य रहने लगा। अब क्यों रहने लगा? क्योंकि वो पशुपालन कर रहा था। क्योंकि वो अगर उसने वहाँ पर एग्रीकल्चर किया या पशुपालन किया तो वो उसी जगह पे रहेगा जहाँ पर उसकी क्रॉप उग रही है, एग्रीकल्चर हो रहा है। तो बर्तनों का उपयोग चीजों को रखने के लिए किया जाने लगा था इस समय। इन मनकों का उपयोग किस लिए किया होगा? अब इस पेज में कुछ मनके दिखाए गए हैं, वहाँ से ये सवाल उठा है। तो ये जो मनके हैं उस जगह पे, इनका उपयोग जेवरात बनाने के लिए किया जाता होगा शायद। आज हमें शुतुरमुर्ग कहाँ मिलते हैं? अगर आप इस टेक्स्ट को पढ़ेंगे अपने एनसीईआरटी के तो आप देखेंगे कि शुतुरमुर्ग हिंदुस्तान में थे या इस सब कॉन्टिनेंट में थे। अब हमें कहाँ मिलते हैं? तो शुतुरमुर्ग अब अफ्रीका में के वनों में देखने को मिलते हैं। ऑस्ट्रिच जिसे हम कहते हैं, ऑस्ट्रिच। क्या तुम दूसरे प्रकार के पुरास्थलों के नाम बता सकते हो? और कौन कौन से पुरास्थल हैं? तो दूसरे प्रकार के पुरास्थल ऐसे हैं जहाँ पर झोपड़ियाँ और घरों के निशान मिले हैं, आरंभिक कृषकों और पशुपालकों के पुरास्थल हैं। तो ये आप जवाब दे सकते हैं। अन्यत्र, अन्यत्र का मतलब ये हुआ कि अगर आप आखिर में आए यहां पर। तो इस इसके बाद एक क्वेश्चन पूछा गया है, क्या तुम इन्हें बनाने का कोई और कारण बता सकते हैं, बता सकते हो? तो फ्रांस में ये चित्र फ्रांस की एक गुफा का है। इस पुरास्थल की खोज लगभग 100 साल पहले चार स्कूली छात्रों ने की थी और इस तरह के चित्र 20,000 साल पहले से लेकर 10,000 साल पहले के बीच बनाए गए होंगे। इनमें से कई जानवरों के चित्र हैं जिसमें जंगली घोड़े, गाय, भैंस, गैंडा, रेनडियर, बारहसिंगा और सूअरों के गहरे चमकीले रंगों से चित्रित उन्हें किया गया है। अब इन रंगों के को लौह अयस्क और चारकोल जैसे खनिज पदार्थों से बनाया गया था। असंभव है कि इन चित्रों के को उत्सवों के अवसर पर बनाया जाता था या फिर जब शिकारी शिकार के लिए निकलते थे तो उससे पहले कुछ अनुष्ठान किए जाते होंगे, उसके लिए बनाया गया होगा। जो मैंने आपको आपको अभी सवाल दिखाया था वो ये है कि क्या आप इन्हें बनाने का कोई और कारण बता सकते हो? तो उत्तर ये है कि हो सकता है कि कई आ, समय घर में जो है वो खाली समय उनके पास और उनके पास कला है तो उस कले कला को वो वहां उकेर देते थे, तो खाली समय का सदुपयोग करने के लिए बनाया जाता होगा। या शिकार करनी करना है तो अब जानवरों के आपको आकृति मिली है और शिकार किनका होता था? जानवरों का, तो फिर उनको किस तरीके से घेरा जाए, उनका शिकार किस तरीके से किया जाए, उसकी योजना बनाई गई होगी। या तीसरा ये है कि हर आदमी में अपने अपनी कला होती है, तो कई ऐसे शिल्पकार होंगे, कई ऐसे चित्र मेकर होंगे या आर्टिस्ट होंगे। उस समय उन्होंने क्या किया, उनके मन में इच्छा हुई तो उन्होंने दीवारों पर बना दिया, गुफाओं के अंदर बना दिया, ये हो सकता है। कल्पना करो तुम आज से बारह हजार साल पहले पत्थर की एक गुफा में रहते हो। आ, तुम्हारे मामा गुफा की एक भीतरी दीवार पर चित्र बना रहे हैं और तुम उनकी सहायता कर रहे हो। तुम रंग रंग बनाओगे, रेखाएं खींचोगे या फिर उनमें रंग भरोगे। तुम्हारे मामा तुम्हें कौन कौन सी कहानियां सुनाएंगे? तो इसका उत्तर कुछ इस तरीके से हो सकता है कि कौन कौन सी कहानियां सुनाएंगे। एक तो पत्थर, लकड़ियां और हड्डियों के औजार में वो बताएंगे, क्योंकि वो आकृति जानवरों की बनती है, जानवरों के शिकार के संबंध में बताएंगे। अब वो क्योंकि चित्र बना रहे हैं और रंग भी भर रहे हैं तो चित्र और रंगों के संबंध में वो कुछ सुना सकते हैं हमें, या फसलों को उगाने के संबंध में कुछ बता सकते हैं। ये हो सकता है इससे रिलेटेड कहानियां हमें सुनाए। अब इन वाक्यों को पूरा करना है, यानी कि ये फिल इन द ब्लैंक्स है। शिकारी खाद्य संग्राहक गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि, इसका उत्तर यह है, उन्हें बारिश, धूप और हवाओं से राहत मिलती थी, इसलिए गुफाओं में रहते थे। घास वाले मैदानों का विकास बारह हजार साल पहले हुआ। आरंभिक लोगों ने गुफाओं की भीतरी, भीतरी यानी इंटरनल, अंदर की जगह पे चित्र बनाए। हुंसगी, हुंसगी में चूने के पत्थरों से बने औजार बनाए जाते थे। चूने, उपमहाद्वीप के आधुनिक राजनीतिक मानचित्र को पृष्ठ 136 पर देखिए। उन राज्यों को ढूंढो जहां भीमबेटका, हुंगी और कुरनूल स्थित है। क्या तुषार की रेल इन जगहों से निकली होगी? तो इसमें यहाँ पर ज़रूर, क्योंकि ये तुषार की जो ट्रेन है, जैसे अगर हम तुषार के बारे में बात करें तो तुषार जा रहे थे अपने, तुषार अपने रिश्तेदार की दिल्ली की शादी में दिल्ली से चेन्नई जा रहे थे। अब रेल में उनको मिली खिड़की की, खिड़की वाली जगह, और क्योंकि दिल्ली से चेन्नई के बीच में ये सारी चीज़ें, ये जगह आती हैं, तो तुषार की रेल इन जगह से होके गुजरी होंगी, भीमबेटका होंगी और कुरनूल। ये नहीं कि एकदम वहां से गुजरी होगी, उनके पास, उनके पास से, आसपास से या कम दूरी से ये गुजरी होगी। आओ चर्चा करने वाले सवाल है ये, शिकारी खाद्य संग्राहक एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्यों घूमते रहते थे? उनकी यात्रा और आज की हमारी यात्रा की कारणों में क्या समानताएं और विभिन्नताएं थी? तो जो शिकारी खाद्य संग्राहक के एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमने के कुछ कारण थे। अगर एक जगह लगातार रुकने से भोजन की कमी हो जाती थी, ये समस्या उत्पन्न हो जाती होगी। इसके लिए भोजन की तलाश में एक स्थान से दूसरे स्थान को जाना पड़ता था। और जानवरों का शिकार करने के लिए वो पीछे पीछे जाया करते थे, जहां जहां जानवर वहां वहां वो, इसलिए वो घूमते थे। और पेड़ों और पौधों में फल और फूल अलग अलग मौसम में अलग अलग समय में आते थे। तो जैसे ऋतु परिवर्तन हुई, समय का परिवर्तन हुआ, उनको स्थान का परिवर्तन करना होगा। और क्योंकि पानी, कभी-कभी पानी, ऐसी नदियां हैं जहां पर हमेशा पानी होता है, लेकिन कई ऐसी नदियां हैं जहां पर बरसात के समय ही पानी आता है, तो पानी की आवश्यकता सबसे ज़्यादा होती थी, तो इधर उधर जाना पड़ता था पानी के, जहाँ का पानी का स्रोत होता था वहाँ रुक जाते थे, खत्म हो जाता था, आगे बढ़ जाते थे। और आज हम जो यात्राएं करते हैं उसके क्या कारण है? सबसे पहला तो रोजगार है, एम्प्लॉयमेंट, रोटी कमाने के लिए, व्यापार करने के लिए, अपने नाते रिश्तेदारों से मिलने के लिए, और स्कूल और दफ्तर अगर हमारे दूर हैं, जैसे दिल्ली से कोई नोएडा जा रहा है या दिल्ली से कोई गाजियाबाद जा रहा है, ऐसी संस्कृति का प्रचार प्रसार और एडवेंचर भ्रमण के लिए, इसके लिए आते जाते हैं हम लोग। आज तुम फल काटने के लिए कौन से औजार चुनोगे और औजार किस चीज के बने होंगे? तो हम जो औजार चूज करेंगे वो तो मेन चीज जो अगर आप किचन देखें तो वहां चाकू मिलता है, तो चाकू स्टील या लोहे का बना होता है जिसको पकड़ने के लिए लकड़ी या प्लास्टिक का हैंडल होता है। शिकारी खाद्य संग्राहक आग का उपयोग किन किन चीजों के लिए करते थे? क्या तुम आ, आज आग का उपयोग इनमें से किसी चीज के लिए करोगे?
तो इसका उत्तर इस तरीके से दिया जा सकता है कि शिकारी खाद्य संग्राहक द्वारा आग का प्रयोग एक तो मांस को भूनने के लिए, मांस अभी मतलब जब अगर शिकार कर लिया तो मांस आ गया, अब उसको भूनना पड़ेगा। लाइट के लिए, प्रकाश के लिए, और क्योंकि जानवर आग से डरता है तो अगर आपको अपनी सेफ्टी चाहिए, तो उस समय सेफ्टी चाहिए थी तो आग जला दो तो जानवर आएगा ही नहीं। तो खतरनाक जानवरों को दूर भगाने के लिए, उनको दूर रखने के लिए। और आज का प्रयोग, आज किस लिए प्रयोग करते हैं? मांस भूनने के लिए या फिर खाना अपना बनवाने के लिए, खाना शिकारी खासतौर पे मांस भूनने के लिए करते हैं। कुछ सवाल है, करके देखो, आओ करके देखो। तो अपनी पुस्तिका के पन्ने पर एक लाइन खींचकर इसमें दो खाने बनाइए। बाएं खाने में उन खाद्य पदार्थों की सूची बनाइए जिस, जिन्हें शिकारी खाद्य संग्राहक खाते थे, और दाएं खाने में आप वो जो तुम, जो आप खाते हो उनमें से कुछ के नाम लिखो। क्या तुम्हें इन दोनों में कोई समानता या भेद दिखाई देता है? देखिए, शिकारी खाद्य संग्राहक के खाद्य पदार्थ जंगली जानवरों का कच्चा या भुना मांस था। मछलियां वो खाते थे, चिड़िया खाते थे, फल मूल, पौधे हो गए, पत्तियां हो गए और अंडे खाते थे। और आज आप देखेंगे तो चावल हम खाते हैं, रोटी, सब्जियां, फल, दूध, पका हुआ मांस। कच्चा मांस शायद ही कोई खाता है। ये सारी चीज़ें लेकिन अभी भी है, चावल, रोटी आई, क्योंकि ये अब हमारी स्टेपल फूड में आ गया है। अलग अलग देशों में आप जाएंगे तो चावल के अलग अलग फॉर्म होते हैं। साउथ इंडिया में जाएंगे तो आप देखते हैं डोसा खाते हैं। यहीं पे अगर आप नॉर्थ में जाएंगे तो वहाँ चावल ही चावल चलता है। अगर आप बीच के एरिया में आए हमारे सब कॉन्टिनेंट में, वहाँ रोटियाँ चलती हैं। तो अलग अलग ये स्टेपल फूड हो गया। लेकिन सब्जियाँ सब वही खाते हैं जो जो वहाँ पैदा होती है, है ना। जैसे बैंगन है हर जगह पैदा होता है, इस तरीके से भिंडी हर जगह पैदा होती है। तो जो जो जहाँ जहाँ चीज़ पैदा होती है वहाँ वहाँ वो खाते हैं। यदि तुम्हारे पास कोई गुटिका, प्राकृतिक पत्थर का टुकड़ा हो तो उसे किस काम में इस्तेमाल करोगे? गुटिका हो तो, पत्थर का आपके पास टुकड़ा हो तो, तो सबसे बढ़िया तो खेल खेलेंगे उससे। बादाम या अखरोट को के छिलके को हटा सकते हैं। बहुत सारे काम हो सकते हैं इसमें। मेन तो बच्चों का यह है कि अगर हम बच्चे हैं तो खेलेंगे इसमें। ऐसे दो काम लिखो जिन्हें आज महिलाएं और पुरुष दोनों करते हैं। दो ऐसे काम बताओ जिन्हें सिर्फ महिलाएं करती करती हैं और दो वे जिन्हें पुरुष सिर्फ ही करते हैं। अपनी सूचियों को अपने दो साथियों की सूचियों से उनकी तुलना करो। क्या तुम्हें इनमें कोई समानता या भेद दिखाई दे रहा है? अब देखिए, ये जो सवाल है ये तो आप लोगों को करना है अपने दोस्तों के साथ मिलके, लेकिन इसका मैं एक थोड़ा आइडिया दे देता हूँ। पुरुष और महिला दोनों जो काम करते हैं, देखिए जो भी आजकल गाड़ियां चल रही है, यहाँ तक कि हवाई जहाज भी दोनों चला रहे हैं। कार हो, साइकिल हो, स्कूटर हो, मोटरसाइकिल हो, ट्रेन हो, ऑटो हो, हवाई जहाज हो, सब पुरुष और महिला दोनों चला रहे हैं। दफ्तर में दोनों कंधे से कंधा मिला के दोनों काम करते हैं, है ना। और केवल महिलाएं जो काम करती हैं, अगर देखा जाए तो जैसे दूध पिलाना है बच्चे को, ये महिला ही कर सकती है। तो बच्चों की एक तरीके से देखभाल, जो करीबी देखभाल है, पति भी करते हैं, लेकिन जो करीबी देखभाल है वो माँ करती है कि जो बच्चे होते हैं माँ के ज़्यादा करीब होते हैं। और बच्चों को जन्म देने का काम भी माँ ही करती हैं, आदमी ये काम नहीं कर सकते। और केवल जो पुरुष काम करते हैं, अगर हम अपने देश में देखें तो फायर ब्रिगेड में और फौज में तो नहीं कहूँगा क्योंकि फौज में अब महिलाएं आ गई हैं, लेकिन आम तौर पे जो जिसे मेजॉरिटी कहा जाता है, मेजॉरिटी मेन की होती है यहाँ पे। तो ये हमने सवाल जवाब देखे और यहाँ तक हमने देखा जो अभी हमने बात की। तो ये सारे सवाल हमने जानने की कोशिश की। कुछ अपने आप एंड से भी इसमें जोड़ सकते हैं, आपके विवेक से आप इन सवालों के उत्तरों को चेंज कर सकते हैं। मैंने जस्ट एक आइडिया दिया है। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।